ये jharkhand है भाई। jharkhand में आपको अजीबोगरीब कहानियां आपको सुनने को मिलेंगी। यह राज्य भ्रष्टाचार में में अव्वल तो है ही, और शायद यही कारण है कि ईडी और इनकम टैक्स जैसे डिपार्टमेंट इस छोटे से राज्य में सबसे ज्यादा व्यस्त है। और हो भी क्यों ना, यहाँ जो काम मुख्यमंत्री कर सकते हैं वो काम यहाँ मंत्री जी कर देते हैं। अब एक ऐसा आर्डर पास हुआ है जिसको लेकर चर्चा है कि पूरे भारतवर्ष में ऐसा आर्डर पास करने की हिमाकत किसी मंत्री ने अभी तक नहीं की है। कहा जा रहा है कि मंत्री जी ने पूरे नियमों को ही ताक में रख एक ऐसा आदेश निकाला है जो jharkhand के सत्ता के गलियारे में चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अपने ही विभाग के सचिव पद के लिए किसी अधिकारी को प्रभार दे दिया हो, जबकि नियम की बात करें तो यह अधिकार सिर्फ राज्य के मुख्यमंत्री के पास होता है या फिर सिर्फ 30 दिनों के लिए मुख्य सचिव के आदेश पर किसी आईएएस अधिकारी को किसी पद का प्रभार दिया जा सकता है। लेकिन इन सारे नियमों को ताक पर रखकर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अपने विभाग के अभियान निदेशक आलोक त्रिवेदी को प्रभार देने का आदेश पहले अपने ही लेटर पेड पर निकलवा दिया, फिर बाद में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अधिसूचना भी जारी करवा दी। मंत्री बन्ना गुप्ता के इस कदम के बाद कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। बात यह भी हो रही है कि क्या बन्ना गुप्ता की बात सरकार में बैठा शीर्ष नेतृत्व नहीं मानता है? क्या पार्टी के माध्यम से मंत्री बन्ना गुप्ता सरकार तक अपनी बात नहीं पहुंचा पाते हैं, या फिर अपनी ही पार्टी के लोग मंत्री बन्ना की बात नहीं मानते हैं? बातें यह भी हो रही हैं कि मंत्री जी शायद खुद को सरकार से भी ऊपर समझते हैं। दूसरी तरफ कुछ बुद्धिजीवियों का यह कहना है कि मंत्री जी के इस कदम के बाद सरकार का आगे आकर विभाग की अधिसूचना को रद्द नहीं करना भी लोगों को चौंका रहा है। बता दें कि 31 दिसंबर को स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह रिटायर हो गए। करीब 18 दिनों से सचिव का पद खाली है। कहा जा रहा है कि इतने दिनों से मंत्री जी तक विभाग से जुड़े फाइल नहीं पहुंच रहे हैं। क्या इसी वजह से मंत्री जी ने तो ऐसा कदम नहीं उठा लिया? लेकिन सवाल है कि जब सरकार ही विभाग में सचिव बहाल नहीं कर रही तो मंत्री जी क्यों परेशान हैं? इससे ज्यादा दिनों से वन पर्यावरण विभाग के सचिव का पद खाली है। लगभग एक महीने पूर्व एल ख्यांगते को मुख्य सचिव बनाने के बाद से इस विभाग में सचिव नहीं है, लेकिन सरकार की तरफ से अभी तक किसी दूसरे आईएएस को प्रभार नहीं दिया गया है। जबकि इस मामले में jharkhand के वरिष्ठ नेता सरयू राय ने मुद्दा उठाया है। उन्होंने ट्वीट कर इसे गंभीर मामला बताया है और कहा है कि इस आर्डर को जल्द वापस ले सरकार, क्योंकि मंत्री के पास ये अधिकार ही नहीं है कि वो अपने विभाग के सचिव की नियुक्ति का फाइल खुद साइन करे और सचिव नियुक्त कर दे। ये अधिकार मुख्यमंत्री का का होता है। इस पर सरयू राय ने एक ट्वीट भी किया है।